नमस्कार दोस्तों, मैं अश्विनी गौतम, gauttam concept पे आपका स्वागत करता हूं। और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं जीके का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक। साथियों, आज हम बात करने जा रहे हैं gi tag kya hota hai, जो आप अक्सर न्यूज़ में या अखबारों में पढ़ते हैं। इसी के बारे में दोस्तों हम डिस्कशन करेंगे। अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, ताकि टाइम पर आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, सबसे पहले आप gi tag की फुल फॉर्म समझ लीजिए। gi tag का मतलब होता है geographical indication tag, भौगोलिक संकेतक टैग। असल में यह एक नाम या निशान होता है, या आप कह सकते हैं कि यह एक स्पेशल टैग होता है जो किसी क्षेत्र विशेष के उत्पाद, जैसे कि कृषि उत्पाद, प्राकृतिक उत्पाद या निर्मित उत्पाद को दिया जाता है। आप मान लीजिए निर्मित उत्पाद है, यहाँ पर इसका मतलब क्या है, मान लीजिए कोई मिठाई है, ठीक है, आपने आगरे का पेठा सुना होगा, या फिर मथुरा के पेड़े सुने होंगे, या फिर आपने बनारस की साड़ी सुनी होगी। तो इन सबसे हमें क्या पता लगता है कि ये चीज़ें किसी क्षेत्र विशेष में बनाई गई हैं या पैदा की गई हैं। ये एक तरह से उन वस्तुओं के ओरिजिन को हमें बताता है जहां पर वो बनी है या फिर उगाई गई हैं। इसी तरीके का एक एग्जाम्पल और है साथियों, जैसे कि कश्मीरी केसर। अब कश्मीरी केसर को gi tag मिला हुआ है, अभी 2020 में मई में ही इसको gi tag मिला है। तो दोस्तों इसका फिर फ़ायदा क्या हुआ? देखिए, किसी भी प्रोडक्ट को मान लीजिए gi tag मिलता है, इसका फ़ायदा क्या होता है? अब मैं एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ कश्मीरी केसर को। पहले क्या होता था, आपको पता है दुनिया में सबसे ज़्यादा केसर ईरान में उगाया जाता है। तो ईरान वाले क्या करते थे, जो कश्मीर का केसर मंगा के उसमें अपना निम्न कोटि का केसर मिला के पूरी दुनिया में बेचते थे। और आपको ये भी पता होगा जो इंडिया का कश्मीरी केसर है वो दुनिया का सबसे बेस्ट केसर माना जाता है। उसकी सुगंध और स्वाद पूरी दुनिया में सबसे अलग है, उच्च कोटि का वो एक तरह से केसर है। तो दोस्तों जो दूसरे देश थे जैसे कि ईरान, घटिया क्वालिटी का केसर मिला के पूरी दुनिया को बेचते थे। तो इससे दोस्तों क्या होता था, इससे जो हमारे कश्मीर के लोग थे, किसान थे, उनको बहुत बड़ा घाटा होता था। क्यों? क्योंकि जो उसकी कीमत नॉर्मल पहले थी, घटिया क्वालिटी के केसर की वजह से दोस्तों वो जो एक तरह से कीमत थी वो काफ़ी कम हो गई थी। अब जैसे ही कश्मीरी केसर को gi tag मिला तो दोस्तों उससे क्या होगा, अब जो भी प्रोडक्ट आ रहा है कश्मीर से, जो मतलब केसर आ रहा है, उसकी पैकेजिंग पे स्पेशल लिखा होता है अभी इसको gi tag मिला हुआ है, ये कश्मीरी केसर ही है, असली कश्मीरी केसर ही है। तो दोस्तों उसके प्राइस दोबारा बढ़ गए हैं। अभी हालात ये हैं जो ताज़ा न्यूज़ आई है अखबारों में कि कश्मीरी केसर के दाम दोबारा से बढ़ गए हैं। तो दोस्तों सबसे बड़ा फ़ायदा है ये। अब इसका फ़ायदा किसको होगा? किसानों को होगा।
ठीक है, जो कल तक एक किलो केसर एक लाख तीस हज़ार रुपये में बेच रहे थे, अब की बार वो बिका है एक लाख अस्सी हज़ार रुपये में। ठीक है जी, इसके अलावा टूरिज्म बढ़ेगा। इसके अलावा दोस्तों हमें फ़ायदा होगा जो केसर खरीदते हैं, हमें नकली जो केसर है वो नहीं मिलेगा। तो इस प्रकार साथियों gi tag मिलने का ये फ़ायदा होता है। अब जो gi tag मिलता है वो कितने सालों के लिए मिलता है? तो साथियों वो मिलता है दस साल के लिए। ठीक है, और इसमें एक खास बात और है, मान लीजिए कश्मीरी केसर को gi tag मिल गया, अब कोई और देश या स्टेट कश्मीरी केसर के नाम से चीज़ों को नहीं बेच पाएगा। ठीक है, उसी कोई नकल नहीं कर पाएगा। ये भी एक सबसे बड़ा फायदा है gi tag का। और इसके अलावा अभी तक 360 से ज़्यादा उत्पादों को gi tag मिल चुका है। अगर हम बात करें सबसे पहले gi tag किस उत्पाद को मिला, तो साथियों वो थी आपकी दार्जिलिंग की चाय। ठीक है, दार्जिलिंग की चाय को 2004 में आपका gi tag मिला था। और gi tag से हमें क्या पता लगता है कि यह किसी क्षेत्र विशेष का उत्पाद है, इस पर और कोई अपना हक नहीं जमा सकता। तो साथियों ये था gi tag. मुझे उम्मीद आपको समझ में आ चुका होगा। फिर भी अगर आपकी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए thank you, have a nice day.